हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं deled के फ़र्स्ट ईयर के Syllabus को लेकर के, यानी deled में जो फ़र्स्ट ईयर के Syllabus हैं उनमें कौन-कौन सी किताब पढ़ाई जाएंगी और कितने जो हैं टॉपिक्स हैं, कितने पेपर हैं और उन पेपर में कितना नंबर है फुल मार्क और कितना नंबर पासिंग मार्क का है और कितना नंबर फुल मार्क है, आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। यानी deled में जो फ़र्स्ट ईयर के कितने पेपर हैं, कितने पेपर सब सवाल आएगा, किस किस टॉपिक पर सवाल आएगा और कितना किताब को आपको पढ़ना ज़रूरी है deled के फ़र्स्ट ईयर में, आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। क्योंकि इससे पहले भी मेरा एक वीडियो इसके ऊपर में बन चुका है, लेकिन उसमें जो है कि बहुत बच्चे समझ नहीं पाए थे, इसीलिए ये वीडियो दोबारा मैं बना रहा हूँ ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए कि deled के फ़र्स्ट ईयर में कौन-कौन से Syllabus हैं, कितने किताबों को पढ़ना है, कितना नंबर लाना ज़रूरी है। आज इस वीडियो के माध्यम से हम अच्छी तरीके से जानेंगे। तो हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए, यहाँ है कि क्या लिखा हुआ है, प्रथम वर्ष, यानी deled के पहले वर्ष का Syllabus है ये, ठीक है। तो पहले वर्ष के Syllabus में आपको इतना चीज़ें पढ़नी है, ठीक है। बारह सब्जेक्ट आपको पढ़ना है, ठीक है, बारह बारह पेपर आपको पढ़ना है और एक पेपर आपका आता है एस ई पी वन, यानी इसमें जो है कि आपको अनुभव के लिए भेजा जाता है कॉलेज में, ये स्कूल में। आपको हम अच्छी तरह समझाएंगे, धैर्य बना के रखेंगे और वीडियो को स्किप नहीं करेंगे, एक तरफ से लगातार देखेंगे ताकि आपको अच्छी तरह समझ में आ जाए, ठीक है। देखिए, पहला पेपर है एफ वन है हमारा, समाज शिक्षा और पाठ्यचर्या की समझ। इस टॉपिक पर, इस पेपर पर आपको पढ़नी है, जिसमें आपको समाज के बारे में, शिक्षा के बारे में आपको थोड़ा सा समझाया जाएगा। हाँ, उसके बाद में ये जो है ना, बाहरी नंबर जो है आपका सत्तर नंबर दिया जाएगा। इसका जो एग्ज़ाम होगा, बाहरी एग्ज़ाम होगा, उसमें आपको जो है कि कॉलेज से बाहर, तो इसके जो, जो सत्तर नंबर आपको दिए जाएंगे, ठीक है, फुल मार्क, और जो है तीस मार्क जो आपको दिया जाएगा वो आंतरिक होगा, यानी कॉलेज के अंदर से आपको तीस मार्क आपको मिलेगा। उसके बाद में दोनों को मिला करके सत्तर और तीस को मिला करके हमारा हो जाता है एक सौ अंक, यानी टोटल जो अगर मैं समाज शिक्षा और जो है इस की बात कर लूँ, समाज शिक्षा और पाठ्यचर्या के समझ में, तो इस चैप्टर में आपको बाहरी से मिलेगा तीस, सत्तर नंबर और तीस नंबर मिलेगा आंतरिक, और एक सौ कुल, यानी दोनों को मिला करके तीस और सत्तर दोनों को मिला करके हमारा एक सौ होता है। फुल अंक कितना है, एक सौ है, ठीक है। वैसे तो यहाँ पर बारह सब्जेक्ट हैं और एस ई पी को मिला करके तेरह हो गए, तो तेरह को मिला करके जो हमारा कुल जो नंबर है ना वो आपका एक हज़ार है, यानी एक हज़ार आपका फुल मार्क है। और जिसमें से आंतरिक जो आपका आएगा, आंतरिक वो आएगा आपका चार सौ तीस नंबर मिलेगा, और बाहरी से जो आएगा वो आपका आएगा पाँच सौ सत्तर नंबर, यानी टोटल को मिला करके अगर मैं बात करूँ तो हो जाता है हमारा एक हज़ार फुल अंक, ठीक है।
चलिए अब हम बात कर लेते हैं पेपर टू की, यानी एफ टू की बात कर लें तो इसमें आपको पढ़ना है बचपन और बाल विकास के बारे में, ठीक है, इसके बारे में आपको पढ़ना है। तो यहाँ पर देखिए इसमें आपको किस चीज़ के बारे में पढ़ना है, बचपन, यानी जो इसमें जो टोटल चीज़ें आपका जो है मिलती जुलती है बच्चों से रिलेटेड, और इसमें आपको प्राथमिक स्तर से आपको समझा जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जो आप पढ़ाई करेंगे जैसे बिल्कुल ज़ीरो लेवल से आपको पढ़ना है, यानी बच्चों को परवरिश कैसे हो, बच्चों का जो है कि सबक कैसे याद हो, या फिर बच्चों को पढ़ाया कैसे जाएगा, या कोई भी चीज़ का जैसे भाषा का ही बात कर लूँ मैं तो भाषा में कैसे बच्चों को समझाएंगे, वही सब चीज़ें यहाँ पर आएंगी, ठीक है। तो बचपन और विकास में जो है कि अगर मैं बात करूँ तो बाहरी से सत्तर नंबर आएंगे और आंतरिक कितना नंबर आएंगे, तीस नंबर, और टोटल मिला के कितना हो जाता है आपका एक सौ नंबर, ठीक है। उसी तरह पेपर थ्री की अगर मैं बात कर लूँ तो इसमें प्रारंभिक बाल व्यवस्था, देखभाल एवं शिक्षा के बारे में आपको पढ़ाई करनी है, जिसमें आपको सत्तर नंबर बाहरी है और तीस नंबर आंतरिक है, और दोनों को मिलाकर के बात कर लूँ तो ये एक सौ नंबर फुल मार्क है, ठीक है। उसी प्रकार से अगर मैं बात करूँ चैप्टर नंबर पेपर नंबर फोर की, तो इसमें आपको विद्यालय संस्कृति और परिवर्तन और शिक्षक विकास के बारे में आपको यहाँ पर पढ़ना है, यानी आपको यहाँ पर शिक्षक विकास कैसे होंगे, विद्यालय संस्कृति क्या है, उसमें परिवर्तन कैसे ला सकते हैं, उसी चीज़ के बारे में आपको पढ़ाया जाएगा। जिसमें बाहरी नंबर जो है आपका सत्तर होगा और जो है आंतरिक नंबर आपका तीस, और टोटल को मिला के बात कर लें तो ये एक सौ नंबर। ये जो मैं बात किया हूँ एक दो तीन चार, ये चार चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसमें फुल मार्क आपको एक सौ एक सौ करके मिलेगा, और बाकी इसमें तो आपका पचास नंबर है। बाकी ये भी इंपॉर्टेंट है, हर चैप्टर में आप कोशिश करेंगे कि अच्छे से अच्छे नंबर लाने की कोशिश करेंगे आप। तो यहाँ देखिए पेपर नंबर फाइव में देखिए भाषा की समझ, इसमें आपको भाषा की समझ और आरंभिक भाषा विकास, यानी कोई भी भाषा को आप बच्चों को कैसे सिखाएंगे, भाषा का विकास कैसे हो। जैसे कोई भी बच्चा है वो हिंदी नहीं जानता है मानिए, तो उसको हिंदी कैसे आप समझाएंगे, कैसे पढ़ाएंगे कि उसको हिंदी आ जाए, इन सब चीज़ों के बारे में आपको पढ़ाना सीखनी है। उसके बाद में इसमें जो बाहरी नंबर है वो पैंतीस है, और आंतरिक नंबर की बात करूँ तो इसमें पंद्रह नंबर है, टोटल मिलाकर के आपको हो जाता है पचास नंबर, ठीक है। उसी प्रकार से अगर मैं बात करूँ पेपर छः की, इसमें आपको पढ़ना है, ये जो मैं अभी बता रहा हूँ ना, ये टोटल deled के फ़र्स्ट ईयर का रूटिंग है, ये फ़र्स्ट ईयर का सिलेबस है ये, ठीक है, समझ ध्यान में रखिएगा। तो शिक्षा में जेंडर एवं समावेशी परिप्रेक्ष्य, ठीक है, इसके बारे में आपको पढ़नी है। और इसमें आपको टोटल जो है कि पैंतीस नंबर बाहरी से मिलेगा, और जो आंतरिक नंबर जो मिलेगा वो आपका पंद्रह नंबर मिलेगा। और इसके मैं बात करूँ टोटल मिला करके आपका कितना हो जाता है, पचास नंबर हो जाता है, ठीक है। यही बात को आप, इस बात को आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। उसके बाद में पेपर में अगर मैं सेवन की बात कर लूँ तो इसमें आपको जो है कि गणित का शिक्षण शिक्षण स्तर, ठीक है, और प्राथमिक स्तर से ये पढ़ाया जाएगा आपको गणित के बारे में।
तो इसमें जो है कि आपका टोटल मार्क है पैंतीस और आंतरिक मतलब ये बाहरी मार्क जो है वो पैंतीस है और आंतरिक नंबर है आपका कितना पंद्रह और टोटल मिलाकर के कुल अंक हो जाता है हमारा पच पचास, ठीक है। और एफ एफ एट में यानी पेपर आठ में क्या है, हिंदी का शिक्षण शास्त्र, ये भी प्राथमिक स्तर से पढ़ाया जाएगा, पैंतीस नंबर बाहरी है और आंतरिक नंबर है पैंतीस पंद्रह और टोटल मिलाकर के हो जाता है आपका पचास, ठीक है। एफ नाइन में हमारा है प्रोफिशिएंसी इन इंग्लिश में आपको जो है कि बाहरी नंबर मिलेगा पैंतीस और आंतरिक नंबर मिलेगा पचास पंद्रह और टोटल मिलाकर के आपको हो जाता है पचास नंबर, ठीक है। पेपर दस की मैं बात करूँ तो इसमें पर्यावरण अध्ययन और, और का जो है शिक्षण शास्त्र है ये, ठीक है। इसमें आपको नंबर मिल जाएगा पैंतीस नंबर और बाहरी और आंतरिक जो हो जाएगा वो पंद्रह नंबर हो जाएगा और टोटल मिला करके हो जाता है पचास, ठीक है। एफ एलेवन की तो इसमें कला समेकित शिक्षा के बारे में आपको पढ़ना है, जिसमें आपको चालीस नंबर और बाहरी मिलेगा और आंतरिक नंबर जो है साठ मिलेगा और इसमें जो है कि कुल अंक जो है कि बात कर लूँ तो एक एक सौ मिलेगा, ठीक है। उसके बाद में हम बात कर लेते हैं एफ ट्वेल्व की, तो इसमें है शिक्षा में सूचना एवं संचार तकनीकी, ये तकनीकी में आ जाता है थोड़ा सा बहुत जो है कि कंप्यूटराइज हो जाता है, इसमें आपको सीखना है, जिसमें आपको चालीस बारह मिल जाएगा और आंतरिक नंबर मिल जाएगा साठ और जिसको मिला के कुल अंक हो जाता है हमारा कितना, एक सौ नंबर हो जाता है। तो ये रहा हमारा बारह सब्जेक्ट जो कि इसके बारे में बना बताना मुनासिब समझाऊँ तो आप इन्हें ध्यान में रखेंगे। इतना सब्जेक्ट जो है आपको आपको पहला वर्ष में यानी deled में अगर कॉलेज में प्राइवेट हो चाहे सरकारी हो, अगर आप तैयारी करने के लिए जाते हैं तो deled के फ़र्स्ट ईयर में, deled के फ़र्स्ट ईयर में आपको जो है कि इतना यानी बारह सब्जेक्ट के बारे में आपको पढ़ना ज़रूरी है। इसके अलावा एस से आपको एक जो है कि दिया जाएगा, जिसमें आपको विद्यालय अनुभव कार्यक्रम के बारे में जो है कि आपको बताना होगा। ये जो चीज़ आप देख रहे हैं ये, तो इसमें क्या करेगा, आपको प्रैक्टिकली जाना पड़ेगा, ठीक है। यानी जैसे आप जहाँ पर भी परीक्षा ये कर रहे हो, पढ़ाई कर रहे हो deled का जहाँ पर भी एडमिशन हो, तो वहाँ से आपको जो है कि कॉलेज वाला क्या करेगा, जब ये बारह सब्जेक्ट जब आपका क्लियर हो जाएगा, बारह पेपर जब आपका हो जाएगा, उसके बाद में चार हफ्ता का ध्यान रखेंगे, चार हफ्ता के लिए जो है कि आपको क्या किया जाएगा, आपको सरकारी स्कूल जो है कि भेजा जाएगा सर्वेक्षण के लिए, कि वहाँ पर आपको जाना है, बच्चों को देखना कैसे पढ़ाई करते हैं और देखना है कि टीचर कैसे जो है कि पढ़ाते हैं, कुछ एक्सपीरियंस जो लेना है आपको और कुछ कमी होगी उसकी नोट्स बनानी है, आपको क्या सीख मिला उसका नोट्स बनानी है और चार फाइलों में जो है कि कॉलेज में जमा करने का होता है, ठीक है। उनमें से अगर ऐसा करेंगे और तो आपको एक सौ नंबर जो है कि आंतरिक नंबर मिल जाएगा और इसका फुल मार्क एक सौ है। अगर मैं कुल मिला के कुल मिला करके बात कर लूँ तो कुल अंक यानी जो तेरह सब्जेक्ट हो जा रही हैं तो तेरह सब्जेक्ट की बात कर लूँ तो तेरह सब्जेक्ट में आपके एक हज़ार फुल अंक हैं आपका, जिसमें आंतरिक नंबर जो मिल जाएगा वो चार सौ तीस है और बारहवीं नंबर की अगर मैं बात कर लूँ तो उसमें पाँच सौ सत्तर यानी पाँच सौ सत्तर और चार सौ तीस मिला करके एक हज़ार हो जाता है, ठीक है। तो इनको आपको समझना ज़रूरी है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे बच्चे जो है कि इसको समझ नहीं पाते हैं। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि पहला साल में कौन कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है, क्या क्या पेपर पढ़ना है, किस टॉपिक पे पढ़ना है। तो आ, आपको जो है कि हमारे इस चैनल में ही जो है कि आपको हर चैप्टर की तैयारी कराई जाएगी। अभी तो क्लास स्टार्ट नहीं हुआ है, बहुत ही जल्द जो है कि स्टार्ट हो जाएगा। तो आप लोग हमारे साथ जुड़ जाएंगे। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। तो फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए thank you.